महिलाओं के आभुषनों के संग्रों को और बढ़ाने और नीखारने के लिए नाकपुर के करन्ट कुठारी ज्वेलर्ज में डायमंड मौहत साथ शुभारम किया जा जुका है जिसके अंतरगत शुक्रवार को धरम पेट स्तीत करन कोठारी ज्वेलर्स में डायमन ज्वेलरी का उत्गाटन, कांचन गड़करी और परिनिती फ्रूके की प्रमोग उपस्तिती में संपन्न हुआ इस दोरान ग्लैमर की दुनिया से जुड़े हुई कई महिलाए भी उपस्तित थी भारतिया महिलाओ का श्रूंगार पुरे दुनिया में जाना जाता है अलंकार एक ऐसे महिलाओ की खुपसूरती होती है जिसे महिलाओ के सौंदर्य में चारचान लग जाते है और जब करन कोठारी की जुएलरी हो तो क्या कहना महिलाए करन कोठारी की जुएलरी के तारीप करते ठकते नहीं जी हाँ हम बात करें करन कोठारी जुएलर्स में डायमंड जुएलरी फेस्टिवल के शुक्रवार को करन कोथारी ज्वेलर्स के डायमंड फेस्टिवल का उद्खाटन के आ गया जिसके बारे में जानकारी दी है करन कोथारी ज्वेलर्स के डारेक्टर सीमा कोथारी ने सीमा कोठारी करन कोठारी इस बार हमने नया जुल्डी में एक तो कलर मतलब जेम्स टोन हमने यूज की है जो ओरिजिनल जेम्स टोन से प्लस यह जो डिजाइन हमने बनाई है इसको बनाने के लिए हमारे कारीगर को कम से कम 6-7 मैने से ज़ाद मतलब यह पैंडमिक में उन्हों तड़का ना लगे तो मजा नहीं आता वैसे ज्वेल्री में हमने इस बार जो हैरीटेज ज्वेल्री का लॉंच किया है यह पूरे नागपूर में आपको कहीं देखने नहीं मिलेगी यह मेरी ग्यारेंटी है एंड जो बनाई है इसकी एंड प्लस हमने इसको गोल्ड के है तो वही है कि आप एक बार स्टोर आए और ज्वेल्री ज़रूर देखे कि हमने इस बार क्या न्यू लॉंच किया है ऐसा कहा जाता है कि महिला का श्रूंगार गहनों के बिना पूर्ण होता है और गहने महिला के श्रूंगार में एक बहुत आहम भूमी का निबात है इसी भूमी का को करनकोठारी ज्वेलर्स पिछले कई सालों से समझता आ रहा है जिसके चलते करनकोठारी ज्वेलर्स के धरम पेट की शाखा में डायमंड ज्वेलरी मोहत्सों का आरिजन क्या गया जिसमें शहर की कई नामी महिलाय मौजोद थी करनकोठारी ज्वेलर मते मी आज भेट दी ली आनि खरम जे मी एंची खुप जूरी ग्रहा का है नेमी नेमी प्रत्ते क तेवभर भगून नमी नमी गोश्टी इथे इतस्ता आणी मेलान चा आवडता हां दागी नास्तो आनि सक्या जस्ता में विश्वासा चा नागी नास करनकोठारी मते ही आवाँ मैं इनकी बहुत पहले से कस्टमर हूँ मेरे बेटे की शादी के इंगेजमेंट की शादी की काफी सारी जुल्री हम लोगों ने ली एंड बेस पार्ट मेरे जितने भी अब्राट के कस्टमर है उन सबको गिफ्ट मैं यहीं से डायमड प्रेजन करती हूँ तो आगी इनके पास रिकॉर्ड भी होगा तो हम लोग काफी पुराने कस्टमर है इनके पेस्ट कलेक्शन रहता है इनका और नई डिसाइन्स मैं हमेशा से मतलब हर फंक्शन या हर फेस्टिवल में यहीं से खरीदारी करती हूँ खास करके एंटिक जितनी ज्वेलरी है इनकी उसका कोई भी और कोई ज्वेलर से इनसा कोई मुकाबला ही नहीं है इतनी सुन्दर बनावा डिजाइन और प्यूर्टी सारी चीजे हमको हाँ पे मिलती है डिजाइन तो एकदम यूनिक है जो की एकदम हम लोग मलब कास कर लेडिस लोगों का क्या होता है कि कंवन नहीं चाहिए उनको इहां पर हाँ चीज अपने यूनिक और एक ही डिजाइन दिखेगी आपको उसके जैसा दूसरा कोई कॉपी नहीं दिखेगा यह खास पेशलिटी है। करनकुथारी और यह खास पेशलिटी है। डायमंड मशीन भी लेकर आया है जिसे डायमंड की क्लियारिटी डायमंड की शुद्धता पढखी जाएगी। जिसे शेहर के ग्राहकों को और भी सुविदा होगी। नवीन भरशया चार खुब खुब शुबेच्चा से कहाना। अगर आज कोठारी जोलर्श नवीन डायमंड से डालन नाकपुर करान से खुला केले लाहे। तेचे नाकपुर करान नी योग्ये तो लाब गेवा। अगर आज कोठारी जोलर्श ने कहा कि करन कोठारी जोलर्श में हमेशा ही नई डिजाइन की जोलरी देखने मिलती है। और इस बार भी करन कोठारी जोलर्श डायमंड जोलरी फेस्टिवल के जरिये शेहर के ग्राहकों के लिए नई जोलरी लेकर आया है। यह कहना चाहूंगे कि करन कोठारी जोलर्श डायमंड जोलर्श अले की जोलर्श डायमंड मसू stay up और्टायों की जोलर्श में नए ज्वेलरी नए अंदाज में लेकर आया है। यहां की ज्वेलरी तो सबसे यूनिक है और बहुत ही यूनिक कलेक्शन है यहां का जो कि अभी पूरे ताकपूर में किसी के पास भी अवेलेबल नहीं है। मैं यही करना चाहूंगी कि आप कही और से लेने के बजाए आप करन कोठारी में एक बार तो भी विजिट करिए आप एक बार भी अगर विजिट करोगे तो आपको यहां पर इतने यूनिक कलेक्शन मिलेगे कि आप हमेशा हमेशा यहां पर आओगे। इंट्रदक्शन मेरा नाम असमा उपरे है। 2017 winner, also Mrs. India most popular 2017 and also won Mrs. India most talented 2016 मैं तो regular customer हूं and I believe in ka as diamond collection जो special है वो बहुत not only quality बहुत अपर-class की है but also the unki designs और उन्होंने जो elegance उन्समें जो maintain किया है really hats off to Karan Kothari Jewelers और मुझे लगता है ऐसी यूनिक डिजाइन नाकपर में सिफ Karan Kothari Jewelers में ही पाई जाएगी और बाकी मैं तो हमेशा यहां से visit करती हूं कि मुझे लगता यहां पर जो actual diamond की quality है वो यहीं पर मिलती है और मैं सभी को कहना चाहूंगी कि आप जरूर विजिट करिए Karan Kothari Jewelers कि यहां पर सबसे यूनिक डिजाइन और बहुत high quality design जो आज की महिला है specially ढूंती है हर jewelry design में कि कुछ uniqueness हो तो उनको यहां जरूर मिलेगा thank you so much और मैं आज Karan Kothari Jewelers आई हूं और जैसा के हम कहते है कि diamonds हमारे best friends होते है so I guess यह लड़कियों के लिए बहुत अच्छी opportunity है to have the diamonds here and the festival is going on on a grand level so आप आईए जरूर आईए Karan Kothari Jewelers and enjoy the season I guess Karan Kothari हमेशा surety देता है तो it is the best jeweler in the नापफ़र so you must visit मुझे वो collection देखने के बादी पता चलेगा पर जितना मैंने सुना है और जाना है तो best collection है आका तो definitely आना चाहिए Diamond Jewelery Festival के दोरान उपस्तित महिलाव ने अपने अनुबाव BCN News से साजा कि जिससे यह पता चलता है कि Karan Kothari Jewelers में ग्रहकों का ध्यान रखते हुए सर्वत क्रोष्ट प्रकार की Jewelery उपलब कराई जाती है साथ ही Karan Kothari पे ग्रहकों का एक अच्छा खासा विश्वास भी दिखाए दिया कैमेरा परसेंट राशकुमार मोर के साथ क्षिति जादेश्वक की रिपोर्ट BCN News नापपुर